ताहिर असलम गोरा के शो बिला तकल्लुफ़ में मैं हूं आपकी मेज़बान Haleema Sadia। आप सबको खुश आमदीद। आज के शो में हम बात करेंगे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के दौरा अमेरिका के हवाले से। ताहिर साहब, दौरा दौरा अमेरिका जो कि नरेंद्र मोदी इस वक्त कर रहे हैं बहुत अहमियत का हामिल है, सारी दुनिया की निगाहें इस तरफ हैं। आप इस हवाले से क्या तबसरा करेंगे?
जी, बिलाशुबा ये दौरा बहुत अहमियत का हामिल है। जैसा कि टेलीविज़न की स्क्रीनों पे हम देख रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का न्यूयॉर्क से वाशिंगटन तक जो हर जगह पे इस्तकबाल हुआ, वो अमेरिका की तमाम टेलीविज़न स्क्रीनों पे इस वक्त छाया हुआ है और उसको देखा जा रहा है, क्योंकि सबसे अहम बात ये हुई कि इंटरनेशनल योगा डे पर सबसे पहले प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने यूएनओ का जो एक बहुत बड़ा इवेंट न्यूयॉर्क में है उसमें शिरकत की और उससे दुनिया भर में ऑप्टिक्स बने कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के देश से, उनकी सिविलाइजेशन से आने वाला योगा का जो तोहफ़ा है वो दुनिया को जिस्मानी ज़हनी सेहत देने में कितना अहम किरदार अदा कर रहा है। बाज़ औक़ात लोग कहते हैं कि हमारे कनाडा अमेरिका के छोटे छोटे शहरों में इतने योगा के स्टूडियोज़ हैं, इतने योगा के सेंटर्स हैं कि आ, मतलब अगर कोई काउंटी है अमेरिका में तो हो सकता है कि उसकी पॉपुलेशन बीस बाईस हज़ार लोगों की हो और वहाँ पे बीस बाईस या हो सकता है पचास के करीब योगा के सेंटर्स हों। चूँकि मैंने ऐसी कुछ काउंटीज़ अमेरिका में भी देखी, कनाडा में भी मैंने देखा है, तो इतनी थोड़ी पॉपुलेशन के इलाके में इतने योगा के सेंटर होते हैं कि वो शायद अमेरिका के जो थोड़े शहरों के सेंटर हैं वो भारत के बड़े सेंटर्स में भी इतने सेंटर ना हो, भारत के बड़े शहरों में भी इतने सेंटर ना हो। तो एक तो ये ऑप्टिक्स बने कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने आते ही जो इंटरनेशनल योगा डे को यूएनओ के प्लेटफॉर्म के नीचे मनाया और उसमें बताया जाता है कि 135 से ज़्यादा मुल्कों के रिप्रेजेंटेटिव्स ने शिरकत की, तो ये एक बहुत बड़ा मैसेज है। फिर जो भारतीय हमारा डायस्पोरा है उन्होंने जिस तरह वुल्हाना इस्तकबाल किया प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का और उनके लिए न्यूयॉर्क में, वाशिंगटन में जिस तरह बैनर्स लगे हुए हैं, जिस तरह उनका आओ भगत हुआ, तो ऑप्टिक्स बहुत बड़े बने।
और फिर यूएस कांग्रेस का जो जॉइंट सेशन है उसमें प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जब आए तो मैं देख रहा था टीवी स्क्रीन पर, उनका गालिबन एक घंटे के आसपास तमाम सेनेटर्स ने और कांग्रेसमैन ने वेट किया। तो ये एक बहुत ही डिफरेंट मोमेंट है, क्योंकि इस एतबार से इतनी जिसे कहते हैं पावर से मुझे नहीं लगता कि किसी वर्ल्ड लीडर का अमेरिका में इस्तकबाल हुआ होगा, रिसेप्शन मिली होगी। जब वो यूएस के जॉइंट सेशन में दाखिल हुए तो हर कांग्रेसमैन, हर सेनेटर ऑलमोस्ट चंद को छोड़ के उनके साथ हाथ मिलाना चाह रहा था। और मैं एक ख़ुद भारतीय सिविलाइजेशन, साउथ एशिया से ताल्लुक़ होने के नाते सोच रहा था कि आज मुझे ये दिन देखना नसीब हुआ कि हमारे ब्राउन वर्ल्ड से हमारे एक लीडर को जिस तरह इस वक्त दुनिया की सुपर पावर के सेनेटर्स, कांग्रेसमैन, प्रेसिडेंट इस्तकबाल कर रहे हैं, वो एक बदलती दुनिया की तरफ इशारा है। और ये मेरा ख्याल है कि अगर हम वो जो हमारे रीजन की साउथ एशिया की आपस में जो स्टूपिड किस्म की लड़ाइयाँ हैं, ख़ासतौर पर पाकिस्तान भारत के कॉन्टेक्स्ट में देखें, अगर हमसे बाहर निकल कर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की लीडरशिप को सलाम करें तो असल में हम अपने आप को सलाम कर रहे होंगे कि आज प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी और भारत की वजह से हम वो दिन देखना हमें नसीब हो रहा है कि दुनिया की सुपर पावर का ऑलमोस्ट हर सेनेटर, हर कांग्रेसमैन, चंद की एक्सेप्शन छोड़ के वो आगे हम बात करेंगे, वो आ, मतलब एंथुजियाज्म जिस तरह का बरत रहा है। और फिर बड़ी इम्पॉर्टेंट बात, अक्सर मुकामात पर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने हिंदी में तकरीर की, बहुत अच्छा किया। चूँकि जापानीज़ प्राइम मिनिस्टर होते हैं वो हिंदी अपनी जापानीज़ में करते हैं, जर्मन होते हैं वो अपनी जर्मन में करते हैं, फ्रेंच होते हैं तो वो अपनी फ्रेंच में करते हैं, चाइनीज़ होते हैं तो चाइनीज़ में, रशियन होते हैं तो रशियन में। हमें ही एक प्रॉब्लम बना हुआ था, शायद हम कॉलोनियल असर में रह रह के, कि हमारे लीडर जो हैं वो आज भी ये फ़ख्र महसूस करते हैं कि वो अंग्रेज़ी बोलेंगे तो पढ़े लिखे नज़र आएंगे। अगरचे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने जो कांग्रेस का जॉइंट सेशन था उससे अंग्रेज़ी में ख़िताब किया, वो ठीक है, लेकिन बेशतर मुकामात पर उन्होंने हिंदी में ही अपना ख़िताब किया। मुझे ये बात भी बहुत अच्छी लगी। बहरहाल जो इम्पोर्टेंस है वो ये है कि हमारे ऑप्टिक्स बने साउथ एशियंस के, भारत के ऑप्टिक्स बने, और ये अंदाज़ा हुआ पूरी दुनिया को कि भारत ना सिर्फ अमेरिका के लिए कितना अहम है बल्कि पूरी दुनिया के लिए कितना अहम है। ये प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने बावर करवाया है।
आ, हमने उनके हालिया दौरे के दौरान महसूस किया कि भारत और अमेरिका और दोनों लीडरों सदर बाइडन और प्रधानमंत्री मोदी जी के बीच शराकत की गर्म जोशी थी, लेकिन प्रेस मजमूई तौर पर पीएम मोदी के ख़िलाफ़ क्यों रहा?
हाँ, ये आपने बड़ी अहम बात पूछी। ये हमने पिछले एक शो में भी बात की थी, तब तो प्राइम मिनिस्टर यहाँ नहीं आए थे, आज प्राइम मिनिस्टर यहाँ पर मौजूद थे और उन्होंने जो जॉइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसमें भी ख़िताब किया। और इसके साथ साथ मैं सीएनएन के आर्टिकल देख रहा था, यूएस टुडे के आर्टिकल देख रहा था, तो मुझे ये लगता है कि ये जो आ, हमने जो पहले भी एक शो में बात की थी कि एक्सट्रीम लेफ्ट के जो लोग हैं और इस्लामिस्ट एक्सट्रीम आइडियोलॉजी के जो लोग हैं, मैं मुसलमानों की बात नहीं कर रहा, एक्सट्रीमिस्ट इस्लामिस्टों की बात कर रहा हूँ, वो तो ये मिल के ना, ये पहले से इन्होंने तोते की तरह रटा रटाया एक नैरेटिव अपने पास रखा हुआ है और उसी जॉइंट नैरेटिव की वजह से प्रेस में ये बात बार बार चीख चीखी जा रही है, कही जा रही है कि भारत में मुसलमानों के साथ अच्छा सलूक नहीं हो रहा था। ये एजम्पशन बना ली गई है, ये एक नैरेटिव बना लिया गया है, ये एक परसेप्शन बना ली गई है। इस पे वाकई बात करने की ज़रूरत है। मैं ये नहीं कहता कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के नुक्ता नज़र के मुताबिक हम चीज़ों को देखें, मैं ये कहता हूँ कि इस पर अब हम डिबेट करें, खुल के डिबेट करें। ये अलग बात है कि हमें अब डिबेट का माहौल प्रेस में कहीं नज़र नहीं आता। प्रेस यूँ लगता है कि जैसे ये एक्टिविस्टों के हाथ में चला गया है, जैसे ये वेस्टेड इंटरेस्ट रखने वाले लोगों के हाथ में चला गया है, और यूँ महसूस होता है कि जैसे सब लोग ना अपनी अपनी बात पे अब अड़ गए हैं, यानी वो किसी किस्म की लचक देखने को या दिखाने को तैयार नहीं है। हालांकि अभी पिछले दिनों ही एक सवाल का जवाब देते हुए यूएस स्टेट डिपार्टमेंट के एक रिप्रेजेंटेटिव ने वाज़े तौर पर कहा था उन सहाफ़ियों को जो ये बात बार बार कह रहे हैं कि भारत में डेमोक्रेसी वीक हो रही है, मुसलमानों के साथ बुरा सलूक हो रहा है, तो यूएस स्टेट डिपार्टमेंट के एक रिप्रेजेंटेटिव ने, गालिबन जॉन किर्बी ने कहा था, मैं उनका नाम ठीक से शायद प्रोनाउंसिएट भी कर रहा हूँ या नहीं कर रहा, या किसने कहा था, एक ने नहीं बल्कि कई यूएस डिपार्टमेंट के रिप्रेजेंटेटिव कह चुके हैं, मगर उनकी बात मैं ख़ासतौर पर कोट करता हूँ। उन्होंने कहा था कि जो ये बातें सहाफ़ी कर रहे हैं वो ज़रा दिल्ली जाकर देख कर तो आए कि वहाँ जमहूरियत कितनी वाइब्रेंट है, वहाँ मीडिया कितना आज़ाद है। मैं आपको दावे से कहता हूँ, हम और आप जाते रहते हैं दिल्ली, यहाँ कनाडा और अमेरिका में भी गालिबन मीडिया उतना आज़ाद नहीं है। यहाँ पे भी इनडायरेक्ट कदगनें अब लगती चली जा रही हैं जितना भारत में मीडिया आज़ाद है, मैं ये दावे से कहता हूँ।
ये बहस अब हमें करने की ज़रूरत है। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के इस हिस्टोरिक विज़िट और रिमार्केबल विज़िट के बाद ये जो एक क्लीशे बना लिए हुए हैं ना एक्सट्रीम लेफ्ट के लोगों ने, मैं उन तो कहूँगा सो कॉल्ड लेफ्ट के लोगों ने और एक्सट्रीम इस्लामिस्टों ने, कि जनाब बात यह है कि वहाँ पे तो अब मसाइल इतने बढ़ गए हैं कि जी मुसलमानों के साथ बुरा सलूक हो रहा है, जमहूरियत ख़तरे में है। ये कुछ ऐसे उन्होंने क्लीशे फैशन के तौर पर और स्लोगन के तौर पर अपना लिए हैं। इन हकीकतों को अब खोलने की ज़रूरत है। ये जो डायस्पोरा हमारा भारतीय है, जो इतना वेलकमिंग जेस्चर प्राइम मिनिस्टर मोदी को दे रहा है इस विज़िट में, और अब ये उसकी ज़िम्मेदारी है कि ये इस नैरेटिव की तरफ भी आए कि आफ्टर ऑल ये क्या है कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जब एयरपोर्ट पर आए न्यूयॉर्क में और जब उनको ग्रीट किया गया तो मुसलमान ख़वातीन जो हिजाब में थी और मुसलमान मर्द वो भी तो उनको गले लगाने के लिए वहाँ पर मौजूद थे। कोई इसकी बात नहीं करता। लेकिन अब ये बड़ा ही एक स्ट्रॉन्ग प्रोपेगेंडा है जो नैरेटिव की सूरत में अपना लिया गया कि जी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जमहूरियत को कमज़ोर कर रहे हैं और जो है मुसलमानों के साथ बुरा सलूक हो रहा है। मेरा ख्याल है इन दोनों बातों पे अब बहस की ज़रूरत है। लेकिन मैं अपनी राय दूंगा कि ये जो जर्नलिस्ट हैं ये अपने वही खाली खूली जो इनके फोके नज़रियात हैं उन पे ये बातें कर रहे हैं। जो यूएस स्टेट डिपार्टमेंट के आदमी ने उनसे कहा वो बिल्कुल दुरुस्त कहा। उन्होंने कहा कि आप यहाँ पे ये जो बेमानी सवालात पूछ रहे हैं इनकी बजाय अब वक्त आ गया कि आप अब मैदान में जाएं और देखें वहाँ भारत में डेमोक्रेसी कितनी डायनामिक है। तो मेरा ये ख्याल है कि प्रेस, हमने पहले भी बात की थी, प्रेस ये काम करेगा, उनके वेस्टेड इंटरेस्ट भी हैं और फिर हॉलो एंड शैलो किस्म के लोग अब बैठे हुए हैं all over the world press में अनफॉर्चुनेटली। और फिर वो सहाफ़ियों से ज़्यादा अब वो खुद एक्टिविस्ट बन चुके हुए हैं, खुद पॉलिटिकल पार्टियों के, खुद आइडियोलॉजी के वो स्पोक्स पर्सन बन गए हुए हैं। वो अब जर्नलिस्ट, उनकी अक्सरियत इनफैक्ट जर्नलिस्ट नहीं रही। मैं बहुत पुराने सहाफ़ी होने के नाते बहुत ज़िम्मेदारी से ये बात कर रहा हूँ और मैं इस पर इंटरनेशनल लेवल पे अब डिबेट करने को तैयार हूँ, सिर्फ उर्दू हिंदी में नहीं। मैं चाहूँगा कि आने वाले वक्तों में इस पर इंग्लिश में मैं भी अब डिबेट करूँगा, खुल के डिबेट करूँगा कि ये जो सहाफ़ी हैं ये अब कितने सहाफ़ी हैं और कितने ये पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हैं।
डेमोक्रेट्स पार्टी जो है उसकी कुछ विमेन कांग्रेसमैन हैं, कांग्रेस विमेन हैं, उन्होंने पीएम मोदी के ख़िलाफ़ बयानात क्यों दिए?
जी।
देखिए, उनका तो काम ऐसे बयानात देना ही देना है। एक मिस ओसी के नाम से जानी जाती है, वो एक्सट्रीम लेफ्ट की है। फिर ये इल्हान उमर और गालबन रशीदा तलेब समथिंग उनका नाम है, मैं नाम भी उनका प्रोनाउंसिएट नहीं कर पाता क्योंकि मुझे उनको फॉलो करने का भी कोई ख़ास नहीं है। उनके अपने एजेंडे हैं, उनको बात करने का हक है। कांग्रेस वुमेन है, ठीक है, वो बात करें, लेकिन वो डेमोक्रेट्स पार्टी की ही रुकन है और उन्होंने अपने ही प्रेसिडेंट को कहा कि ये शर्म की बात है कि आप इतना बड़ा वेलकमिंग जेस्चर दे रहे हैं। लेकिन प्रेसिडेंट बाइडन को भी पता है, यूएस एडमिनिस्ट्रेशन को भी पता है कि किस शख्स को वो वेलकमिंग जेस्चर दे दे रहे हैं। वो भारत का प्राइम मिनिस्टर है और भारत कितना इम्पोर्टेंट देश बन चुका हुआ है। वो अब मैं दावे से कहता हूँ कि वेस्टर्न वर्ल्ड, चाइना और भारत, ये तीन बड़ी पावर्स हैं। तो अब इस हकीकत का इदराक प्रेसिडेंट बाइडन को तो है, उनकी सरकार को तो है। अब ये जो कांग्रेस वुमेन हैं, जैसे मैंने कहा इल्हान उमर, रशीदा तलेब गालबन ये नाम है उनका, और वो मिस सीडी, पता नहीं <laughs> इस इस तरह का नाम, मुश्किल नाम है तो वो मैं अक्सर भूल जाता हूँ, लेकिन मेरा ख्याल है हमारे व्यूअर्स समझ रहे हैं कि मेरी क्या मुराद है। मुझे चूँकि उनमें दिलचस्पी भी कोई नहीं है, इसलिए कि वो खोखले ख्यालात के लोग हैं, मुझे इसलिए दिलचस्पी नहीं। मैं उनके ट्वीट ट्वीट देखता रहता हूँ जर्नलिस्ट होने के नाते, और मुझे ट्वीट देखने के बाद अंदाज़ा होता है कि जैसे ये स्कूल के जज्बाती बच्चे हैं, मगर ये स्कूल के जो जज्बाती बच्चे होते हैं ना, वो वो इनोसेंट होते हैं और वो सीखने के मरहले में होते हैं। ये वो लोग हैं जिनके वेस्टेड इंटरेस्ट हैं, जिनकी पॉलिटिक्स ही हेट के ऊपर है। अब प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के ख़िलाफ़ ये जो मजमूई तौर पर वेस्टर्न मीडिया है और इस तरह के जो एक्सट्रीम लेफ्ट के लोग हैं और जो एक्सट्रीम इस्लामिस्ट लोग हैं, उनका ये प्रोपेगेंडा होता है जी कि ये राइट विंग हिंदुत्व पार्टी के सरबराह हैं। अच्छा, मुझे हैरत होती है कि वो जब राइट विंग कहते हैं तो मैं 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 इनको कहता हूँ कि ये राइट विंग के लेफ्टिस्ट हैं। How dare they talk like that? They themselves are leftist नहीं है, ये राइट विंग के कोट अनकोट लेफ्टिस्ट हैं। ये मेरी एक नई इस्तिलाह है। अब वो जो एक्सट्रीम इस्लामिस्ट हैं वो they are themselves right wingers.
और वो इल्ज़ाम लगा रहे हैं प्राइम मिनिस्टर मोदी पे कि आप राइट विंग के हो, यानी जो राइट विंग के एक्सट्रीमिस्ट हैं वो इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि आप राइट विंग के हो। तो इसलिए इनकी बातों की इनके अपने प्रेसिडेंट को अहमियत नहीं देते। अब ज़ाहिर है अमेरिका की कुछ मजबूरियाँ, उन्होंने जमहूरियत की लॉलीपॉप दुनिया भर को दिखाने के लिए बेची है। ये अलग बात है कि जमहूरियत अमेरिका का दुनिया में कभी भी ह्यूमन राइट्स के लेवल पे मसला नहीं रहा, पॉलिटिकल मसला रहा, अपने इंटरेस्ट को फर्दर करने के लिए, आगे बढ़ाने के लिए मसला रहा। मगर इसके साथ साथ हम ये भी देखते हैं कि अमेरिका ने दहाइयों से बहुत सारी ऐसी डिक्टेटरशिप को सपोर्ट किया है। कोई एक जगह नहीं जहां कहीं डिक्टेटर्स अमेरिका को सपोर्ट कर अमेरिका को सूट करते थे और आज भी जहां कहीं सूट करते होंगे उनको सपोर्ट करेंगे। लेकिन बहरहाल ये हकीकत ना तो ये लोग जानेंगे ना समझेंगे। अलबत्ता इनका काम जिनका आपने जिक्र किया डेमोक्रेट्स की कांग्रेस वुमेन का, जो पी PM Modi के ख़िलाफ़ बयानात देती रहती हैं, कुछ ने कुछ ने कुछ दर्जन ने मिलकर एक स्टेटमेंट भी दी थी। ज़ाहिर है उनकी पब्लिक कंजम्पशन की मजबूरी है, वो एक्सट्रीम लेफ्ट की पॉलिटिक्स लोग कर रहे हैं तो दिखावे के लिए उनको कुछ ना कुछ तो देना है, जिन्होंने एक स्टेटमेंट दी थी। मगर ये जो तीन चार जिनका मैंने ख़ास तौर पर नाम लिया, इनका तो काम ही यही है, क्योंकि इनकी सियासत चमकती ही इस बात पे है और मीडिया भी इनके साथ इसी तरह का है, तो इस पे मैं और मज़ीद क्या कह सकता हूँ।
ख्याल था कि दोनों लीडरों की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद जर्नलिस्टों से की तरफ से सवालात नहीं किए जाएंगे, फिर भी भारतीय जानिब से इजाज़त मिल गई, लेकिन सिर्फ दो जर्नलिस्ट सवाल सवालात पूछ सके या उनको मौका मिला कि वो पूछें। आप उन सवालात, किए गए सवालात और दिए गए जवाबात के बारे में क्या तबसरा करेंगे?
देखिए, गालिबन दो ही जर्नलिस्ट थे और मेरा ख्याल है कि उसमें एक अमरीकी जर्नलिस्ट थी और एक प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के एक जर्नलिस्ट थे। उन दोनों ने गालिबन दो दो सवालात किए, समथिंग लाइक that. जो जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई दोनों की, प्रेसिडेंट बाइडन की और प्राइम मिनिस्टर मोदी की, उसके बाद जो उस लेडी ने सवाल किया वही गालिबन अमेरिका के हर जर्नलिस्ट ने पूछना था। वो सवाल ये था, एक तो खैर उन्होंने बड़ा <laughs> इंटरेस्टिंग सवाल किया, उन्होंने कहा प्रेसिडेंट बाइडन से कहा कि आपने दो रोज़ पहले चाइना के सदर जी को डिक्टेटर कहा है, तो उस डिक्टेटर कहने पे आपको कोई परेशानी तो नहीं, कोई कॉन्सिक्वेंसेस तो नहीं झेलना पड़ेंगे अमेरिका को? उन्होंने कहा नहीं, मुझे कोई परेशानी नहीं है और अमेरिका को कोई कॉन्सिक्वेंसेस नहीं झेलना पड़ेंगे, और हो सकता है कि मेरी आने वाले दिनों में या महीनों में प्रेसिडेंट जी से मुलाकात भी हो। फिर उस लेडी ने कहा कि भारत में वही जो मैंने अभी पीछे बातें की कि मुसलमानों के साथ बुरा सलूक हो रहा है, भारत में जमहूरियत ख़तरे में है, तो आपने ये जो इश्यूज़ हैं प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के साथ डिस्कस किए हैं? तो प्रेसिडेंट बाइडन ने कहा कि हाँ, हमने डिस्कस किए हैं और मेरा नहीं ख्याल कि कोई भारत की तरफ से हमें इस ख़दशे का इजहार करना चाहिए, इसलिए कि मुझे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने बहुत ख़ातिर ख्वाह किस्म की यकीन दहानी कराई है, तसल्ली दी है। प्रेसिडेंट बाइडन का ये कहना उनके अपने पॉइंट ऑफ व्यू से इसलिए था कि उनकी भी पब्लिक कंजम्पशन है, चूँकि अमेरिका ये लॉलीपॉप ह्यूमन राइट्स की ये वो सब बेचता रहता है। ये अलग बात है कि ह्यूमन राइट्स की एब्यूज़ जो है बहुत है वर्ल्ड वाइड में अमेरिका की ज़ेर सरपरस्ती ही। अच्छा, उसके बाद यही सवाल आ, गया प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की तरफ, तो उन्होंने बहुत अच्छे अंदाज में इसका जवाब दिया। उन्होंने कहा बात यह है कि हमारे यहाँ हमेशा से जमहूरियत रही है, आज भी जमहूरियत, और हम जमहूरियत पे बिलीव करते हैं, और जब जमहूरियत होती है तो ह्यूमन राइट्स की वायलेशंस नहीं होती और प्रेस भी फ्री होता है और किसी के साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं होती। अब ये जवाब भी उनका अगरचे रूटीन में है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का, और इस जवाब पे ये शोर बहुत डाल सकते हैं कि जी आ, आ, ये तो ऐसी रूटीन की बात है, तो आ, ये इन्होंने आ, ऐसा जो जवाब दिया है आ, उसकी वजाहत करें। अब मेरा ये ख्याल है कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने बिल्कुल दुरुस्त कहा। जो बात वही स्टेट डिपार्टमेंट के शख्स ने कही थी, एक रिप्रेजेंटेटिव ने कही थी, वो बात मैं फिर दोहराता हूँ। जिनको ये खदशा है वो टिकट लें, दिल्ली जाएं, कलकत्ता जाएं, जलंधर जाएं, भारत के तमाम बड़े छोटे शहरों में जाएं, इवन कश्मीर जाएं, श्रीनगर जाएं और देख लें जाके खुद कि वहाँ पे प्रेस कितना आज़ाद है, कितना लाठी चार्ज हो रहा है। जिनको वाकई ये मसले हैं वो यहाँ बैठ के अपने फैंसी ड्राइंग रूमों में और कॉफ़ी शॉपों में बैठ के सोचते रहते हैं, अज्यूम करते रहते हैं भारत के बारे में। फ़्लाइट पकड़ें, चले जाएं, देखें अगर वो जर्नलिस्ट सच्चे हैं और वो तहकीक करना चाहते हैं तो they must go there, लेकिन ईमानदारी से वहाँ देखें चीज़ों को, ये ना कि पहले से तय किया हुआ उन्होंने कि हमने तो इसी एंगल से बस अपनी स्टोरी बनानी है, ईमानदारी से देख के आए। तो अब मज़ीद कुछ जर्नलिस्ट भी सवालात करना चाहते थे, लेकिन वो मज़ीद जर्नलिस्टों को सवालात की इजाज़त नहीं थी। वो उन्होंने जब प्रेस कॉन्फ्रेंस ख़त्म की तो मैं देख रहा था टेलीविज़न पर दोनों लीडर चुपके से निकल गए thank you करके। तो अब मैं ये सोच रहा था कि मज़ीद जर्नलिस्टों को सवाल वो जो करना चाहते थे वो क्या जवाब देते, ऐसे ही सवाल होने थे। जो एक सवाल उस खातून ने कर लिया था वही सैंपल सवाल था और वही सबका सवाल होना था।
कि जी भारत में ह्यूमन राइट्स की वायलेशन है, मुसलमानों के साथ बुरा सलूक है, जमहूरियत कमज़ोर हो रही है। यही सवाल किया था और यही सवाल मैं दावे से कहता हूँ ऑलमोस्ट हर जर्नलिस्ट ने करना था। तो वो एक सवाल आ गया था, सैंपल सवाल, जो आप दोनों लीडर्स ने दे दिया। अब अगर ये मुतमईन नहीं है जर्नलिस्ट तो जाएं खुद तहकीकात करें। मैं तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने जो कहा है, मैं सिर्फ उनके कहने पे ही मुतफ़िक नहीं हूँ, मैं तो खुद हर साल जाता हूँ और देखता हूँ प्रेस फुल आज़ाद है, मुसलमानों के साथ कोई बुरा सलूक नहीं है। ये सब इनकी अपनी जो है नैरेटिव्स हैं और जमहूरियत वहाँ पे वाइब्रेंट है। तो आ, मेरा ख्याल है कि जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में दोनों लीडर्स ने बातें की वो बिल्कुल दुरुस्त की हैं।
अमरीकी और मगरबी सहाफ़ियों को जमहूरियत के हवाले से काफ़ी कंसर्न्स रहते हैं। उनके कंसर्न्स के तनाजुर में इंडिया की मौजूदा सूरत हाल, प्लीज़ कुछ तबसरा कीजिए।
देखिए, अभी जो बातें मैंने की वो वो यही बातें हैं जो शायद इस सवाल में भी आप पूछ रही हैं। उनके जो कंसर्न्स हैं वो इसलिए हैं ख़ास तौर पर जो गैर मगरबी दुनिया है, जो नॉन वाइट वर्ल्ड है, और ख़ास तौर पर जो साबका थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं, और भारत चूँकि उनकी कॉलोनी रहा कोई सौ डेढ़ सौ बरस, तो वो अभी भी कॉलोनियल हैंगओवर में हैं वेस्टर्न जर्नलिस्ट। फिर ऊपर से लेफ्ट के तड़के लग गए उनको, वो भी नाम निहाद लेफ्ट के, ये सच्चे लेफ्ट के लोग नहीं हैं, सच्चा लेफ्ट भारत में है। तो ये जो लेफ्ट और सच्चा लेफ्ट जो भारत का है वो खुद प्राइम मिनिस्टर मोदी उसके रिप्रेजेंटेटिव है, वो राइट के नहीं है, वो आम आदमी के रिप्रेजेंटेटिव है। और लेफ्ट वो होता है जो आम आदमी की बात करता है, वो आम आदमी की बात करते हैं। मैं मैं आम आदमी पार्टी की बात नहीं कर रहा, मैं ऑर्डिनरी मैन की बात कर रहा हूँ। तो एनी how actually left वो है, मगर ये जो है वेस्टर्नर जिनकी आप बात पूछ रही हैं, ये अपने अभी तक कॉलोनियल हैंगओवर में कि दूसरों को हम लेक्चर दें, दूसरों को हम दर्स दें कि भाई तुम्हें नहीं पता जमहूरियत क्या होती है, हम तुम्हें बताएंगे, तुम्हें नहीं पता ह्यूमन राइट्स क्या होते हैं, हम तुम्हें बताएंगे। ये इनको शौक है। अच्छा, जहाँ कहीं जैसे ये अरब मुल्कों में जहाँ पे इनको बड़ी तनख्वाहों में काम मिलते हैं ना, अल जजीरा में या इधर उधर, तो वहाँ वहाँ नहीं ये बोलते कुछ, वहाँ बैठ के ये वहाँ बैठ के भी ये इंडिया के ख़िलाफ़ बोलते रहते हैं, कतर की बात करने की इनको कोई हिम्मत नहीं होती। वो ठीक है कि अब कतर और इन मुल्कों के भी हालात ज़रा बेहतर हो रहे हैं, लेकिन जब बेहतर नहीं थे तब भी इनको हिम्मत नहीं होती थी। ये इतने अपॉर्चुनिस्ट हैं, लेकिन चूंकि उन मुल्कों में इनको तनख्वाहें बहुत अच्छी मिलती हैं, उन मुल्कों में इनको बहुत अच्छे तरीके से अपनी सफ़ेद चमड़ी होने के नाते ट्रीटमेंट मिलती है, तो ये वहाँ खूब खुश रहते हैं। लेकिन सारा जो अब चूंकि भारत एक पावर बन रहा है ना, तो इनको समझ नहीं आती कि क्या किया जाए। और उस सुपर पावर का जो इस वक्त का लीडर है, वो चूँकि हिंदू धर्म की बात करता है, तो उनको समझ नहीं आती कि हम क्या करें इसका। तो फिर ये इनके कंसर्न्स होते हैं कि जी ये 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 आपके यहाँ हो गया, वो हो गया, और कोई इनके पास फाउंड, जिसे कहते हैं ना, अनफाउंड किस्म के इनके पास होते हैं आर्गूमेंट्स। कोई एक आध इक्का दुक्का वाकया 1.4 बिलियन की पॉपुलेशन वाले देश से कहीं से आ गया, उसको बुनियाद बना के उसकी पूरी तहें खोले बगैर ये फिर अपना ढंढोरा पीटते हैं। तो ये वही जो मैं पीछे कह रहा था, ये असल में अपनी पॉलिटिसाइजेशन का बिजनेस करते हैं और उसके ऊपर इनका कॉलोनियल हैंगओवर है, इनको बड़ा शौक है लेक्चर देने का, तो इसीलिए इनके कंसर्न्स हैं और कोई वजह नहीं है।
PM Modi के करीबन दस साल पॉलिटिकल टेन्योर में इंटरनेशनली उनके खिलाफ ये तासुर बनाया गया कि वो मुसलमानों को, भारत के मुसलमानों को दबा रहे हैं। आ, इस कंसर्न के हवाले से आप क्या तबसरा करेंगे?
वही जो बातें मैंने पीछे की, मैं थोड़ा सा मुख्तसरन सम अप करूँगा। ये एक ऐसा कार्ड है मुसलमानों के ख़िलाफ़ जो है दबाने का कार्ड, क्योंकि ट्रेडिशनली भारत में जो मुस्लिम समाज है, जो डिफरेंट कम्युनिटीज़ हैं, चूँकि साउथ में मुस्लिम्स और तरह के हैं, नॉर्थ में मुस्लिम और तरह के हैं, नॉर्थ ईस्ट में और तरह के हैं, तो वो सभी के सभी नॉर्मली उनको कहा गया था कि सेकुलरिज्म जो है वो आपके राइट्स की प्रोटेक्शन फराहम करेगा। अब सेकुलरिज्म से क्या मुराद थी कि जी ये जितनी चाहें शादियां कर लें कि मर्द, अब ये सेकुलरिज्म है तो बड़ी अफसोस की बात है। फिर इसका मतलब है कि सेकुलरिज्म का तो बेड़ा गर्क कर दिया ना, डेफिनेशन ही ख़राब। अच्छा, पर्सनल मुस्लिम पर्सनल लॉ, यानी ये सेकुलरिज्म। सेकुलरिज्म कह रहा है कि आप धर्म से उठ के चीज़ों को देखें, और ये कह रहे हैं कि सेकुलरिज्म में हम आपको गारंटी दे रहे हैं कि आप पर्सनल मुस्लिम लॉ की प्रैक्टिस कर सकें, यानी ये ये इनकी सेकुलरिज्म की परसेप्शन और डेफिनेशन। मगर आम अवाम जो हैं, आम मुस्लिम भी चाहे हों, आम हिंदू भी हों, वो बेचारे भोले होते हैं पूरी दुनिया में, वो अमेरिका कनाडा में भी आम अवाम मतलब काफ़ी भोली होती है। तो अब उनको ये कह दिया गया कि ओहो, ये प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की जो जमात है ये तो हिंदुज़म की बात कर रहे हैं, अपने हिंदू विरसे की बात करते हैं, तो आपका सेकुलरिज्म तो गया, आपको तो तीन तलाकों की भी इजाज़त नहीं होगी, फिर आप तीन चार शादियां भी नहीं कर सकेंगे। अभी तो ये सूरत हाल नहीं, अभी तो भारत में शायद इनको परमिशन है मुसलमानों को, जो होनी नहीं चाहिए, चूँकि किसी सेकुलर मुल्क में ऐसा पॉसिबल नहीं है। कनाडा में कानूनी तौर पर कोई नहीं कर सकता, करना भी नहीं चाहिए। एनी how, तो अब वो कंसर्न, वो बेचारी जो आम जनता है उनको फिर ये बताया जाता है कि वो आपके यहाँ तो तीन तलाक भी ख़त्म हो गए। हालांकि तीन तलाक के ख़त्म होने पर मुसलमान जो औरतें हैं भारत की, वो प्राइम मिनिस्टर मोदी के लिए बहुत दुआएं देती हैं और वोट भी देती हैं उनको। अच्छा, उसके बाद फिर ये जो पर्सनल मुस्लिम लॉ और इस तरह की चीज़ों के हवाले से फिर कहीं ना कहीं कोई ना कोई इक्का दुक्का वाक़या हो जाता है। हालांकि कांग्रेस की सरकारों में कम्युनल मसाइल बहुत रहे, कम्युनल इश्यूज बहुत रहे, हिंदू मुस्लिम फसादात बहुत होते थे। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के ज़माने में बहुत कम, बहुत कम, वो भी कोई इंडिविजुअल लेवल पे हमने कोई चंद एक वाक़यात सुने और वो वाक़यात भी इंडिविजुअल लेवल के। लेकिन अब चूंकि अपोजिशन पार्टियां इस सेकुलरिज्म के नाम पे वोट हासिल करती थी, यानी झूठे सेकुलरिज्म के नाम पे, जाली सेकुलरिज्म के नाम पे, तो जाहिर है वो तो फिर मुसलमान ज़हनों में ये बात भरेंगे कि भाई आप के ख़िलाफ़ ये बीजेपी के लोग हैं, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हैं, तो वो बेचारे आम आदमी मासूम हैं। लेकिन उनकी मासूमियत के बावजूद उनमें अब इदराक भी आ रहा है। अभी यूपी के पोल्स इलेक्शन में जो गालिबन पिछले महीने हुए, उसमें 61 मुस्लिम कैंडिडेट्स कामयाब हुए हैं। तो अब मुस्लिम्स अपने आप को, वो जो अपनी गेटोआइजेशन है उनकी, या जो उनका वोट बैंक का जो उनका सिलसिला है, या जो उनका जो विक्टिमहुड का कार्ड है, अब उससे बाहर भी निकलना शुरू कर दिया उन्होंने मुस्लिम कम्युनिटी। ये बहुत खुश आइंद बात है, इसमें वक्त लगेगा। तो मेरा ये ख्याल है कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की तरफ से जितनी अच्छी पॉलिसियाँ आएंगी और अगला इलेक्शन भी वो जीतते नज़र आ रहे हैं, अगर वो जीत जाते हैं, उनकी पार्टी जीत जाती है, तो अब तक मुसलमान जो कंसर्न थी आ, मुसलमानों की प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के हवाले से, वो कम हुई है, मज़ीद कम होगी, चूँकि उन बेचारों को समझ आ रही है, चूँकि वो प्रोपेगेंडे का शिकार है। तो मैं सम अप ये कहूँगा, करते हुए ये कहूँगा कि ये सारा मसला प्रोपेगेंडे का, उनके ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा बहुत शदीद है, with in can with in sorry India भी, इंटरनेशनली भी, इसलिए ये कंसर्न नज़र आते हैं।
सो पीएम मोदी पे एक बहुत एतराज़ है मुसलसल कि वो मुल्क का अंदर हो या मुल्क के बाहर हो, प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करते। इस सिलसिले में आप क्या तबसरा करेंगे?
देखिए, उसकी बड़ी सिंपल वजह है, वो ये है कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी और उनकी टीम को ये बात बखूबी पता चल चुकी है कि बदकिस्मती से अब सहाफ़ियों की अक्सरियत वो पॉलिटिकल एक्टिविस्टों की हो चुकी हुई है। तो वो एक दो सवालात हैं, जो जो सवालात आप कर रही हैं ना, आप तो इसलिए कर रही हैं कि मैं बातें खोल के बयान करूं आपसे, आप कोई नेगेटिव होकर ये सवालात नहीं कर रही। मगर वो जो जर्नलिस्ट हैं चाहे वो भारत में हो चाहे भारत से बाहर हो। उनके पास अब ये दो तीन सवाल नहीं है। तो अब जैसे आज वो एक अमरीकी जर्नलिस्ट ने ये सवाल पूछ लिया, भाई एक सहाफ़ी ने पूछ लिया, एक ही सवाल सबके पास है तो काफ़ी है, जवाब दे दिया दोनों लीडर ने, ख़त्म हो गई बात। अब भारत के अंदर ख़ास तौर पर जो सहाफ़ी हैं और जो हमारे साउथ एशिया के सहाफ़ी हैं, मैं समझ सकता हूँ इस बात को, मैंने भी जर्नलिज्म की है सारी ज़िंदगी, तो वहाँ पे ये होता है कि सहाफ़ी के लिए बड़ी बात होती है कि कोई प्राइम मिनिस्टर उसके सवाल को एड्रेस कर रहा हो। वहाँ का कल्चर ऐसा है। यहाँ पे तो खैर अमेरिका कनाडा में इतना बड़ा ये कल्चर नहीं है, लेकिन वहाँ पे बहुत है। ओ जी हमारा तो प्राइम मिनिस्टर ने सवाल सुना और जवाब दिया। और फिर उसके बाद फिर ये होता है कि वो उनका जो मीडिया हाउस है वो उसको करता है जी कि हमारे फ़लाँ टेलीविज़न वाला कहेगा या अखबार वाला कहेगा कि हमारे सहाफ़ी की सवाल का जवाब देते हुए प्राइम मिनिस्टर ने ये कहा। अच्छा, सवाल एक ही है, सवाल को दूसरा है ही नहीं कमबख्त। तो अब जब ये बात पॉलिटिकल पार्टीज़ को समझ आ चुकी है, अच्छा बाकी पॉलिटिकल पार्टीज़ इसलिए प्रेस कॉन्फ्रेंस करती हैं कि उनको तो माइलेज चाहिए, वो खुश होते हैं कि एक ही सवाल पूछी जाओ तो हम जवाब देते रहेंगे सबको, तो वो उनको तो अपॉर्चुनिटी चाहिए। अब इनको बीजेपी को, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को इस तरह की अपॉर्चुनिटी की ज़रूरत नहीं है, ऑलरेडी बहुत पॉपुलर है और ये काम करना चाहते हैं। अब एक ही फजूल सवाल कोई 200 लोग पूछते रहें तो इसका वक्त वाकई ना होता है इनके पास और ना होना चाहिए, तो इसलिए वो अवॉइड करते हैं। आज उन्होंने वो एक सवाल ले लिया और मैं दावे से कहता हूँ कि वही एक सवाल सबने पूछना था, तो फ़ायदा क्या 200 लोगों के सवालात का जवाब देने का, एक ही सवाल किए जाना सबने। तो उन्होंने सवाल एक ले लिया, जो जिसे कहते हैं ना रिप्रेजेंटेटिव क्वेश्चन ले लिया, जवाब दे दिया। और मेरा ख्याल है यही वो भारत में वो करते हैं प्राइम मिनिस्टर मोदी के भाई इनके अब मैं क्या सवालात के जवाब दूँ, एक ही बात बार बार पूछी जाएंगे।
आखिर में आप सम अप कीजिए कि प्रेस की इस गर्मा गर्मी के माहौल में आप PM Modi के इस दौरे को मजमूई तौर पर कैसे देखते हैं?
देखिए, पीछे मैंने बहुत सारी बातें की और मैं ये कहूँगा कि ये दौरा बहुत कामयाब दौरा था उनका, और इसमें ऑप्टिक्स बहुत बड़े बड़े थे। यूएनओ के योगा इवेंट से लेके फिर जॉइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस, फिर यूएस कांग्रेस से खिताब, फिर फर्स्ट लेडी और प्रेसिडेंट बाइडन का स्टेट डिनर, और फिर भारतीय डायस्पोरा जो इंडो अमेरिकन्स हैं, उन्होंने जिस तरह न्यूयॉर्क से वॉशिंगटन तक मेला लगाया और जिस तरह मोदी जी के लिए इकोसिस्टम डेवलप किया, वो उनकी सच्ची मोहब्बत और अंडरस्टैंडिंग है। ऐसा नहीं है कि वो कोई, जैसे इमरान खान के सपोर्टर है ना यहाँ अमेरिका कनाडा में, उनको भी बड़ी मोहब्बत है इमरान खान से, लेकिन बेचारा पाकिस्तान भी ना किसी खेल में है दुनिया के, ना इमरान खान की कोई वर्ल्ड वाइड अहमियत है, ना पाकिस्तान की किसी और लीडर की है। तो इसलिए जब इमरान खान एक बार आए थे तो मुझे याद है वो शोर वोर डाला उन्होंने, मगर चूंकि ना पाकिस्तान की कोई अहमियत है दुनिया में, ना आ, मतलब इमरान खान की, तो वो बात वहीं पे पटाखे की तरह उठी और बैठ गई। मैं ये ऐसे ही एक समझाने के लिए रेफरेंस दे रहा हूँ। I don't want to be mean with Pakistani leadership. लेकिन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के रेफरेंस में ये बिल्कुल मुख्तलिफ है। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को चाइनीज़ प्रेसिडेंट के लेवल पे देखा जाता है। अब चाइनीज़, अब इस दुनिया में चाइना अमेरिका के बाद अगर मैं कहूँ कि अरबों के लेवल पे, अरब अमीर हैं, बहुत अच्छे हैं, मगर उनकी कोई बहुत बड़ी प्रेजेंस नहीं है ना दुनिया में, इसलिए कोई ऐसी उनकी हैसियत नहीं है। इंडिया की और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की हैसियत ऑलरेडी है और इस दौरा से वो मज़ीद एस्टैब्लिश हुई है। बहुत बड़े ऑप्टिक्स बने हैं और ये दुनिया को पता चला कि कोई लीडर आया है अमेरिका में। मैं एक बार फिर दोहराऊंगा, अगर किसी को मेरी बात पे शक हो तो वो यूएस का जो जॉइंट सेशन था कांग्रेस का, उसकी झलकियां देख ले कि किस तरह कांग्रेस मैन एंड वुमेन और सेनेटर्स ने इस्तकबाल किया, मेजोरिटी ने, और क्या उनकी बॉडी लैंग्वेज है, क्या उनका एंथुजियाज्म है। ये अगर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ना आते तो ये वाली जो सूरत हाल है दुनिया पे वाज़े नहीं होनी थी। अब दुनिया की टेलीविज़न स्क्रीन्स ने, सोशल मीडिया की स्क्रीन्स ने अब दुनिया को दिखाया है कि भारत कितना इम्पोर्टेंट मुल्क है, सिर्फ अमेरिका जैसी सुपर पावर के लिए नहीं बल्कि इस प्लानट के लिए। तो मैं ये समझता हूँ कि ये दौरा जो है वो जो हकीकतें हैं कि इंडिया इस वक्त दुनिया के तीन बड़े प्लेयर्स में से एक है, वो हकीकतें खुल गई, यानी western world, China and India. India की हकीकत बिल्कुल एस्टैब्लिश हो गई है आज, यानी उनके फाइनल दौरे के दिन। तो अब मेरा ख्याल है कि खेल इससे आगे जाएगा, बात इससे आगे जाएगी, पीछे नहीं हटेगी।
Tahir Gora साहब, आज का ये बिला तकल्लुफ़ तबसरा ताज़ा ताज़ा नरेंद्र मोदी जी के दौरे के हवाले से हमारे साथ शेयर करने का बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you.
Viewers, आज का बिला तकल्लुफ़ शो बाय Tahir Gora मेरे साथ देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।
Subscribe Tag TV YouTube channel and press the notification button.